नमश्कार दोस्तों सब्सक्राइब कीजे नॉलेज गेट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए इस चैनल की सारी लेटेस वीडियो तुरन देखने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं तो चलिए दोस्तों भी कुश्चिन ट्राई करते हैं और पहला कुश्चिन हमारे पास है कि 43.12 बेस 5 को ट्रांसलेट करना है बेस 7 में देखे दोस्तों वैसे तो आपको मिलते हैं जान बूझके से रेंडम बेस लेने का रीजन है कि हम शौर हो जाएं कि कोई सी भी वेस से किसी वेस में जाना हो तो हम ट्रांसलेट कर सकते हैं अब देखे जैसा हम ने सीखा बेस 5 से जाना है बेस 7 में दोस्तों डारेक्ट यह काम करना पॉसिबल नहीं है त और फिर बेस 10 से दोस्तों हम ट्रांसलेट करेंगे बेस 7 में इसका मतलब पहला काम क्या करना है बेस 5 साना है बेस 10 में कैसे आते हैं प्रोसेस हमें याद है तो देखिए यह नंबर लिगा है 43 तो 3 और जो भी आपका यहां पर बेस था 5 रेस टू पावर 0 और प्लस 4 5 रेस टू पावर माइनस 2 तो मैंने काल से वही बहुत सिंबल प्रोसेस हमको याद है ना 5 इंटू 4 यह हो जाने वाला है 20 और यह होगा 3 और 1 दिवाइद बाइद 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 25 और I can say 8 दिवाइद बाइद 100 तो यहां पर दोस्तों नंबर हम है base 10 इसका मालब आधा काम दोस्तों कर चुके हैं यहां पर 43.12 को जब translate किया 23 base 10 में तो number बना 23.28 अब देखे बचावा काम इस number को लेके जाना है base 7 में वो भी देखे process हमको आता है कैसे हमने किया था तो याद करिए आप 23 है ना हमको जाना है base 7 में तो इस number को मैं 7 से तब तक divide करूंगा दोस्तों जब तक जो हमारा quotient है जो value हमको मिलेगी वो range में ना आ जाए because base 7 की problem क्या है यहां पर हम सिरो से 6 तक ही represent कर सकते हैं यह number हमारे पास होते हैं तो यहां पर देखे नंबर हमको मिला नीचे से ओपर चलते है 32 तो 32 तो decimal से पहले अब decimal के बाद यहां प 0.28 और मेरे खाल से process आपको याद होगी हम हर बार multiply करते हैं जो भी base है system का जहां पर हमको जाना है और जो भी decimal से पहले आएगा उसको separate करते रहेंगे detach करते रहेंगे तो चले पहले इसको multiply करते हैं कि से 7 से 7 8 जा 56 and 7 2 जा 14 and plus 5 so that will be 1.96 तो देखे यहां से मैं निकाल लेता ह 1 पहला number हमको for sure मिल गया 1 अब देखे क्या बचा 0.96 फिर multiply करते हैं 7 से तो 7 into 6 that will be 42 and 7 into 963 and plus 4 67 तो इस बार मेला 6.72 तो देखे फिर अगला number में detach कर लिया that is 6 चाहे तो एक बार और कर ले ना 0.72 into 772 is 14, 77 is 49 plus 150 and that will be 5 तो मेरी काल से अब तो 3 प्लेस और 2 decimal बहुत सफिशेंट आगे काम करने की जूरत नहीं है तो यहां आपने देखा देखे कितनी आसानी से और मज़िदार तरीके से हम पहले base 5 से गए base 10 में और base 10 से गए base 7 में आचा अब भी ज़स हमने काम करना start कार्थी किया है तो जादा तर concentration में अब भी conversion पर रखना हूं पर फिर भी बात note करिएगा जब दोस्तों base बढ़ता है तो number की strength बढ़ती है यहां पर देखेगा base 5 में 43.12 जिस value को represent कर रहा था base 10 में 23 उस बात को कर पा रहा है तो यानि कि जैसे-जैसे base बढ़ा base बढ़ता है तो number चोटा हो जाता है क्योंकि उसकी base की power जादा है तो उसके जादा strength है फिर दुबारा कॉर करिए जब 10 से गए हम 7 के अंदर है तो अब देखेगे यहां पर base कम हो रहा है तो value दुबारा बढ़ गई 23 से दुबारा कहां पहुंचे 32 है एक चोटा सा observation था आगे बहुत सार 6.57 जो है base 9 में और उसको हमको लेके जाना है base 6 में तो मरे खाल से process अब हम सबको पता है just practice करने का logic है तो पहले यह हमको जाना होगा base 10 में और फिर base 10 से जाएंगे base 6 में base 10 में कैसे जाएंगे तो इस बार base है 9 तो क्या करना है 6 into 9 raise to power 0 and then 8 into 9 raise to power 1 and then 7 into 9 raise to power 2 तो यह दोस्तो आ जाने वाला है 6 और 8 into 9 यह जाने वाला है 72 and 81 into 7 में ने रीटिंग नोट करके दोस्तो रखी है यह आने वाला है लगबग लगबग 567 है ना तो इन सब को sum करेंगे तो इन गेट 645 तो basic calculation आप कर सकते है logic important है अगली चीज़ दो हमको देखनी है आगे तो द that will be 5 into 9 raise to power minus 1 यह लिख देता हूं 5 divided by 9 यह की बात है and plus यह दोस्तो है 7 यह 7 divided by 81 because 9 square करना है और इनको आप solve करेंगे तो यह लगबग लगबग आएगा 0.55 और दूसरी value आएगी लगबग लगबग 0.086 है ना तो इसको पूरा sum कीज़ेगा बात में तो यह आने वाला है भी correct up to 3 places of decimal तो total sum होगा yes 645 into 636 तो बिल्कुल simple process था तो मालेज़े आधा काम तो अपना हो गया अब बचा आधा काम जो कि इसको लेके जाना है base 6 में तो देखे यह direct देख सकते हैं 645 को divide करेंगे 6 से because base 6 में जो है वो number हो सकता है 0 से 5 तक तो चले divide करना start करते है 1 0 and then 5 6 I think च 6 से एक बार divide किया 6 1 0 6 4 7 और I think फिर चलेगा 6 7 0 42 और remainder आएगा 5 और एक बार और चलाते है 6 से now 6 2 12 और remainder आया 5 और जैसा हम देखते हो आगे करने की ज़रूत नहीं है because जैसी number ऐसा हो जो आपकी range में आजा है आपका काम हो गया तो number I think विला 2553 है ना तो यहां लिक लेते है 25 553 अब बचा काम किया है दोस्तों जो fraction part है तो हमारे पास है 0.63 और क्योंकि जाना है हमको basics में तो इसको 6 से multiply करना start करते हैं 6 6 36 6 3 18 and 3 21 and that will be 6 6 36 and 2 38 तो अपने को पहला fraction part मिल गया क्या 0.3 number बचा है 816 फिर 6 से देखे multiply करिए again 6 6 36 3 carry 6 यहां पे 6 6 1 6 and 3 9 and 6 into 8 is 48 again हमको next part भी मिला 4 चाहे तो एक बार और ट्राइ कर लेते हैं फिर एक बार देखे 6 से multiply करता हूं 6 6 36 6 9 54 and 357 and 6 8 48 and 5 so that will be 53 तो next आपको मिल गया 5 बस मेरी काल से आगे करनी तो नहीं तो that is correct up to 3 places of decimal तो अब दोस्तों यहां तक मुझे लगता है किसी भी basic किसी ब word करना अगर आपको हो तो बहुत आसानी इस तरलता से कर सकते हैं थोड़ी सी प्रैक्टिस है और ऐसा नहीं कि जल्दवाजी के चक्कर में आपने गलती कर दिया गेट में तो calculator आपको असर रहता है college में वी जो exam को calculator होगा तो उसका बिल्कुल इस्थमाल करें calculation check करें अब द दोस्तों बोलना चाहिए कि किसी वी बेस से किसी वेस में जाना हो तो आपको intermediary किसको यूज करना है बेस 10 को लेकिन यहां पर गौर करें सारे बेस जो है दोस्तों तो आप चाहें तो यहां पर किसको आप बेस 2 को इस्तेमाल कर सकते है जो एक्चुली जादा convenient होता है तो अ अब सारे वेसिस पर काम करने के बार अगली वीडियो में दोस्तों कॉंसेंड़ करूंगा बेस 2 पर तो बेस 2 की जितनी पावर है यानि के बेस 4 है 4 खेट जादे इस्तेमाल नहीं होता लेकिन ऑक्टल है और हेक्जाडेसिमल है तो उनमें आपस में कैसे कनवर्जन करें कॉश्चन दोस्तों आपको ओक्टल या हेक्जाडेसिमल डेसिमल इसी सब पर मिलने वाले हैं तो मुझे दीजे थोड़ा सा मैं बहुत जल्दी हाज़ूर।